नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्र में शिक्षा, this is Aamir Nazir from BTH brother. तो इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से GEOGRAPHY paper1 का मॉडल पेपर जारी किया गया है, उसका lecture 3 वीडियो देखने वाले हैं। इससे पहले 2 वीडियो बन चुका है, उसको जाकर इसके डिस्क्रिप्शन में जरूर देखिएगा। तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है 101 कह रहा है, किस क्षेत्र में निर्मित अनेक भ्रंशों के क्रम को डैश कहा जाता है? धनसान घाटी, सामान्य भ्रंश, ग्रोवेन या सोपानी। तो क्या कहा जाता है? एक सा, एक सौ एक का करेक्ट आंसर होगा सी, ग्रोबन कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन 102 कह रहा है, महासागरों में सर्वाधिक गहरी ग्रोबेन डैश के रूप में पाया जाता है। समुद्री खाई के रूप में, या समुद्री कटक के रूप में, या समुद्री बेसिन के रूप में, या समुद्री प्लेटफॉर्म के रूप में। तो किस रूप में पाया जाता है? 102 का करेक्ट आंसर होगा डी, समुद्री प्लेटफॉर्म के रूप में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन 103 कह रहा है, एशिया का मृत सागर डैश का उदाहरण है। सामान्य भ्रंश, व्युत्क्रम भ्रंश, धनसान घाटी या सम अपन, सम अपनति। तो किस का उदाहरण है? <clears throat> 130 का करेक्ट आंसर होगा सी, धनसान घाटी का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 104 कह रहा है, सामान्य तनाव बल केवल डैश उत्पन्न कार्य करता है। चटकने पर, बलवन पर, ग्रोवेन पर या कगार पर। तो किस पर कार्य करता है सामान्य तनाव बल केवल? केवल 104 का करेक्ट आंसर होगा डी, कगार पर उत्पन्न करता है। सामान्य तनाव बल केवल कगार उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन 105 कह रहा है, किसने कहा वर्तमान ही अतीत की कुंजी है? तो किसने कहा था वर्तमान ही अतीत की कुंजी है? 105 का करेक्ट आंसर होगा सी, डेविस ने कहे थे। अगला क्वेश्चन 106 कह रहा है, विलियम मॉरिस डेविस निम्न में से किस देश के संबंधित है? रूस से, भारत से, जर्मनी से या संयुक्त राज्य अमेरिका से? तो कहाँ से संबंधित है? 106 का करेक्ट आंसर होगा डी, संयुक्त राज्य अमेरिका से संबंधित है। अगला क्वेश्चन 107 कह रहा है, एकरूपतावाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? गिलबर्ट, हटन, डेविस या पैंक। तो किसने किया था? 107 का करेक्ट आंसर होगा सी, डेविस साहब किए थे। अगला क्वेश्चन 108 कह रहा है, भौगोलिक अपरदन चक्र की संकल्पना किसने प्रतिपादित किया? पेंक, हंटन, डेविस या किंग। तो किसने किया? 108 का करेक्ट आंसर होगा सी, डेविस साहब ने किए।
अगला क्वेश्चन 109 कह रहा है, किसने कहा स्थल रूप संरचना प्रक्रिया एवं अवस्था का प्रतिफल है? हैक, हटन, डेविस या किंग? तो किसने कहा? 109 का करेक्ट आंसर होगा सी, डेविस साहब ने कहे हैं। अगला क्वेश्चन 110 कह रहा है, डेविस के अनुसार अपरदन चक्र के अंतिम परिणति को डैश कहते हैं, पैनफैन, पेडिप्लेन, पेनप्लेन या पेनीप्लेन। तो क्या कहा जाता है? 110 का करेक्ट आंसर होगा डी, पेनीप्लेन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन 111 कह रहा है कि निम्न में से कौन सामान्य अपरदन चक्र की अवस्था नहीं है? प्रीयुवा अवस्था, युवा अवस्था, प्रौढ़ावस्था या वृद्धावस्था। तो कौन नहीं है? 111 का करेक्ट आंसर होगा ए, प्रीयुवा अवस्था नहीं है। अगला क्वेश्चन बारह कह रहा है, अपरदन चक्र की किस अवस्था में नदी घाटी में लंबवत अपरदन सक्रिय होता है? प्रीयुवावस्था, युवा अवस्था, प्रौढ़ावस्था या वृद्धावस्था। तो किसमें होती है? 112 का करेक्ट आंसर होगा बी, युवा अवस्था में होती है। अगला क्वेश्चन 113 कह रहा है, नदी के बीसर्पाकार रास्ते को डैश कहते हैं। बीसर्पाकार रास्ते को क्या कहते हैं? छाणन झील, डेल्टा, मिएंडर या दियारा। तो किस नाम से जाना जाता है? 113 का करेक्ट आंसर होगा डी, दियारा कहते हैं। अगला क्वेश्चन 114 कह रहा है, अपरदन चक्र के किस अवस्था में डेल्टा का निर्माण होता है? वृद्धावस्था, प्रौढ़ावस्था, युवावस्था या पूर्ण युवा अवस्था। तो कि, किस अवस्था में अपरदन चक्र की डेल्टा का निर्माण करता है? 114 का करेक्ट आंसर होगा सी, युवा अवस्था में डेल्टा का निर्माण करता है। अगला क्वेश्चन 115 कह रहा है, अस्मा प्राय मैदान के सतह पर स्थित अवशिष्ट पहाड़ी डैश कहलाती है। गिरिपद, क्षिप्रिका, मोनेडोकनाक या गार्ज। तो क्या कहते हैं? 115 का करेक्ट आंसर होगा ए, गिरिपद कहा जाता है। अगला क्वेश्चन 116 कह रहा है, निम्न में से कौन शुष्क स्थलाकृति नहीं है? ड्राई कांटर, गारा, तीक्ष्ण कटक या इंसेलबर्ग। तो शुष्क स्थलाकृति नहीं है कौन? 116 का करेक्ट आंसर होगा ए, ड्राई कांटर शुष्क स्थलाकृति नहीं है। अगला क्वेश्चन 117 कह रहा है, निम्न में से कौन पवन का कार्य नहीं है? अपघर्षण, उत्पाटन, अपवाहन या सन्निघर्षण। तो कौन नहीं है? 117 का करेक्ट आंसर होगा बी, उत्पाटन नहीं है। अगला क्वेश्चन 118 कर रहा है, मरुस्थलीय सतह पर बालू उड़ा लिए जाने के कारण निर्मित छोटे छोटे गर्त को डैश कहते हैं। यारदांग, भूस्तंभ, बरखाना या अपवाह बेसिन। तो क्या कहते हैं? 118 का करेक्ट आंसर होगा सी, बरखान कहते हैं।
अगला क्वेश्चन एक सौ उन्नीस कह रहा है इंसेलबर्ग को डैश भी कहा जाता है, बालू का स्तूप, बोर्नहार्ट, ज्यूंगेन या छत्र सॉरी छत्र कशीलता। तो क्या कहते हैं? एक सौ उन्नीस का करेक्ट आंसर होगा ए, बालू का स्तूप कहते हैं। इंसेबेल को क्या कहते हैं? बालू का स्तूप कहते हैं। एक सौ बीस कह रहा है बरखान निम्न में से किस स्थलाकृति में बनता है? जलीय स्थलाकृति, काष्ठ स्थलाकृति, शुष्क स्थलाकृति या हिमानी स्थलाकृति। किसमें बनती है? एक सौ बीस का करेक्ट आंसर होगा सी, शुष्क स्थलाकृति में बनती है। अगला क्वेश्चन एक सौ इक्कीस कर रहा है निम्न में से कौन निक्षेपात्मक शुष्क स्थलाकृति है? बेंटीफैक्ट, मशरूम, जालक या सीप। तो कौन है? एक सौ इक्कीस का करेक्ट आंसर होगा बी, मशरूम होते हैं। अगला क्वेश्चन एक सौ बाईस कह रहा है निम्न में से कौन निक्षेपात्मक शुष्क स्थलाकृति है? पवन वातायन, बालू का स्तूप, यारदांग या पुल और खिड़की। तो कौन है? एक सौ बाईस का करेक्ट आंसर होगा ए, पवन वातायन है। अगला क्वेश्चन एक सौ तेईस कह रहा है निम्न में से कौन अपरदनात्मक शुष्क स्थलाकृति है? लोयस, इंसेलबर्ग, ज्यूगेन या ड्राई कांटर। तो कौन है? एक सौ तेईस का करेक्ट आंसर होगा सी, जीविनगेन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं एक सौ चौबीस कह रहा है कि निम्न में से कौन पवन के परिवहन कार्य से निर्मित होता है? मशरूम, बालू का स्तूप, जालक या कोई नहीं। तो कौन होता है? एक सौ चौबीस का करेक्ट आंसर होगा बी, बालू का स्तूप होता है। अगला क्वेश्चन एक सौ पच्चीस कह रहा है कि भारत के किस राज्य में शुष्क स्थलाकृति का निर्माण होता है? बंगाल, पंजाब, राजस्थान या उड़ीसा। तो कहाँ होता है? एक सौ पच्चीस का करेक्ट आंसर होगा सी, राजस्थान में होता है। अगला क्वेश्चन एक सौ छब्बीस कह रहा है निम्न में से कौन हिमानी स्थलाकृति नहीं है? लटकती घाटी, यू आकार की घाटी या धसान घाटी या हिमोड़। तो कौन नहीं है स्थलाकृति? हिमानी स्थलाकृति। एक सौ छब्बीस का करेक्ट आंसर होगा सी, धनसान घाटी हिम जो होती है हिमानी स्थलाकृति नहीं होती है। हिमोड़, यू आकार की घाटी, लटकती घाटी जो होती है हिमानी स्थलाकृति होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ सत्ताईस कह रहा है निम्न में से कौन हिमानी के निक्षेप कार्य से निर्मित होता है? नूनाटक, ड्रमलिन, टार्न झील या फियर्ड। तो कौन होती है? एक सौ सत्ताईस का करेक्ट आंसर होगा सी, टार्न झील होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ अट्ठाईस कह रहा है निम्न में से कौन हिमानी के निक्षेप कार्य से निर्मित होता है? टार्न, हॉर्न, श्रृंगपुच्छ या नॉब एवं बेसिन स्थलाकृति। तो कौन होती है? एक सौ अट्ठाईस का करेक्ट आंसर होगा ए, टर्न होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ उनतीस कह रहा है निम्न में से कौन सड़क का नाम नहीं है? जर्मनी की कार, फ्रांस में थ्योरी थोरी या नॉर्वे में बॉटन या वेल्स में कम। तो कौन नहीं है? एक सौ उनतीस का करेक्ट आंसर होगा डी, वेल्स में कौन नहीं होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ तीस का रहा है, निम्न में से कौन एक सर्क का भाग नहीं है? शीर्ष दीवार, पूंछ, बेसिन या चौखटा। तो कौन नहीं होती है? एक सौ तीस का करेक्ट आंसर होगा बी, पूंछ नहीं होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ इकतीस का रहा है, प्लेट शब्दावली का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? नूनाटक, हिमोड, एस्कर, दैत्याकार सोपान। तो कौन है? एक सौ इकतीस का करेक्ट आंसर होगा सी, एस्कर किया। सॉरी, प्लेट शब्दावली का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो एस्कर साहब ने किए थे। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है एक सौ बत्तीस, अस्थाई एवं अस्थाई हिम के बीच का भाग डैश कहलाता है। हिमरेखा, हिम टोपी, हिम क्षेत्र या हिम छज्जा। तो क्या कहलाता है? एक सौ बत्तीस का करेक्ट आंसर होगा बी, हिम टोपी कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन तैंतीस देख रहे हैं, बर्गानश्रुड का निर्माण निम्न में से किस स्थलाकृति में होता है? अनु नूनाटक, ड्रमलिन, सर्क या लटकती घाटी। तो कहाँ होती है? एक सौ तैंतीस का करेक्ट आंसर होगा डी, लटकती घाटी में होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ चौंतीस कह रहा है, किस स्थलाकृति में पेटरनास्टर झील का निर्माण होता है? सर्क, यू आकार की घाटी, दैत्याकार सोपान या लोयस। तो किसमें होती है? एक सौ चौंतीस का करेक्ट आंसर होगा डी, लोयस में होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ पैंतीस कह रहा है, लटकती घाटी का निर्माण कहाँ होता है? एक बड़ा एवं छोटा हिमानी के मिल बिंदु पर, पर्वत चोटी पर या पियर्ड के निकट या डी कह रहा है दैत्याकार सोपान के निकट। तो कहाँ होती है? एक सौ पैंतीस का करेक्ट आंसर होगा सी, फियर्ड के निकट होती है। अगला क्वेश्चन छत्तीस कह रहा है एक सौ छत्तीस कि भूमिगत जल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अपरदनात्मक कार्य निम्न में से कौन है? सन्निघर्षण, घुलन क्रिया, अपघर्षण या जलगति क्रिया। तो क्या है? एक सौ छत्तीस का करेक्ट आंसर होगा ए, सन्निघर्षण होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ सैंतीस कह रहा है, निम्न में से किस देश में विश्व का सर्वाधिक विस्तृत कार्स्ट प्रदेश पाया जाता है? भारत, म्यांमार, युगोस्लाविया या फ्रांस। तो कहाँ पाया जाता है? एक सौ सैंतीस का करेक्ट आंसर होगा सी, युगलो युगोस्लाविया में होती है। एक सौ अड़तीस कह रहा है, भिन्न निम्न में से कौन काष्ठ स्थलाकृति नहीं है? घोलरंध्र, राजकुंड, टोम्बलो या लैपीज। तो कौन नहीं है? एक सौ अड़तीस का करेक्ट आंसर होगा ए, घोल रंध्र नहीं होती है। अगला क्वेश्चन उनतालीस कह रहा है, निम्न में से कौन क्रास्ट स्थलाकृति नहीं है? अंधी घाटी, लूप, डोलाइन या सकुंड। तो कौन नहीं है? एक सौ उनतालीस का करेक्ट आंसर होगा ए, अंधी घाटी नहीं होती है। अगला क्वेश्चन 140 कह रहा है कि टेरा रोजा निम्न में से किस स्थलाकृति में निर्मित होती है? समुद्री तटीय, जलीय, हिमानी या कार्स्ट? तो किसमें होती है? 140 का करेक्ट आंसर होगा ए, समुद्री तटीय में होती है। 141 कह रहा है निम्न में से कौन अपरदनात्मक स्थल रूप कार्स्ट प्रदेश में निर्मित नहीं होता है? पूर्ववर्तीय घाटी, अंधी घाटी, कार्स्ट घाटी या घोल घाटी? तो किसमें नहीं होती है? 141 का करेक्ट आंसर होगा बी, अंधी घाटी में नहीं होती है। अगला क्वेश्चन 142 कह रहा है कि कार्स्ट प्रदेश में निम्न में से कौन निक्षेपात्मक स्थल रूप नहीं है? स्टैलेक्रा सॉरी स्टैलेक्टाइट, स्टैलेग्माइट, पोनोर या तुफा? तो कौन नहीं होती है? 142 का करेक्ट आंसर होगा सी, पोमार नहीं होती है। अगला क्वेश्चन 143 कह रहा है कार्स्ट प्रदेश में निम्न में से कौन निक्षेपात्मक स्थल रूप नहीं है? धस्ती निवेशिका, हेलिंगमाइट, ड्रिप स्टोन या कांद्रा स्तंभ? तो कौन नहीं होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा ए, धस्ती निवेशिका निक्षेपात्मक स्थल रूप नहीं होती है। अगला क्वेश्चन 144 कह रहा है कंदरा में सभी प्रकार के निक्षेपात्मक स्थल रूपों को संयुक्त रूप से डैश कहा जाता है। ट्रेवर्टाइन, एस्पिलियोथेम, फ्लोस्टोन या ग्लोबुलाइट? तो क्या कहते हैं? 144 का करेक्ट आंसर होगा सी, फ्लोस्टोन कहते हैं। चलिए ज्वालामुखी और स्थलाकृति से कुछ क्वेश्चन 145 कह रहा है उद्गार की अवधि के अनुसार निम्न में से कौन ज्वालामुखी के प्रकार नहीं है? जागृत, सुसुप्त, स्ट्राम्बोली या मृत? तो कौन नहीं है? 145 का करेक्ट आंसर होगा सी, स्ट्राम्बोली नहीं होती है। मृत, सुसुप्त और जागृत जो होती है ज्वालामुखी के प्रकार होती है। अगला क्वेश्चन 146 कह रहा है वह संकीर्ण पाइप जिससे होकर आंतरिक लावा भूतल पर उदागरित होता है, तो क्या कहते हैं? ए कह रहा है ज्वालामुखी कैटर, बी कह रहा है ज्वालामुखी मुख, सी कह रहा है ज्वालामुखी नली या डी कह रहा है ज्वालामुखी शंकु। तो क्या होता है? 146 का करेक्ट आंसर होगा ए, ज्वालामुखी कैटर। अगला क्वेश्चन एक सौ सैंतालीस कह रहा है निम्न में से कौन केंद्रीय उदागर प्रकार का ज्वालामुखी नहीं है? पंख प्रवाह, पिलियन प्रकार, हवाईयन प्रकार या विषुवतीय प्रकार, सॉरी विसुवियस प्रकार। तो कौन नहीं होती है? एक सौ सैंतालीस का करेक्ट आंसर होगा ए, पंख प्रवाह नहीं होती है।
अगला क्वेश्चन 148 पर है, निम्न में से कौन आंतरिक ज्वालामुखी स्थलाकृति नहीं है? लावा गुंबद, लावा मैदान, सील या डाई। तो कौन नहीं है? 148 का करेक्ट आंसर होगा ए, लावा गुंबद नहीं होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ उनचास कह रहा है, निम्न में से कौन आंतरिक ज्वालामुखी स्थलाकृति नहीं है? लावा पठार, लोपोलिथ, लैकोलिथ या बैथोलिथ। तो कौन नहीं होती है? एक सौ उनचास का करेक्ट आंसर होगा बी, लोपोलिथ नहीं होती है। अगला क्वेश्चन एक सौ छब्बीस पचास कह रहा है, निम्न में कौन ज्वालामुखी शंकु का उत्थित रूप नहीं है? सिंडर शंकु, मिश्रित शंकु, आश्रित शंकु या क्रेटर शंकु। तो कौन नहीं होती है? 150 का करेक्ट आंसर होगा ए, सिंडर शंकु नहीं होती है। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक सौ इक्यावन से आगे देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।